कि सबसे बड़े डिप्लमाट कौन थे मैं कहूंगा सबसे बड़े डिप्लमाट एक श्री कृष्ण थे एक हन्वान जी थे और अब कि अगर आप उनको घूट नीती की परिपेक से देखें कि किस सिचुएशन में थे उनको मिशन क्या दिया गया था किस तरीके से उन्होंने ह और मिशन के आगे भी बढ़ गए थे उन्होंने सीता को फिजिक वो कंटक्ट भी किया था पूरी लंका की खबर ली लंका को जला भी दिया उसके बाद पाने कैसे डिप्लमाट ने और पॉपर्स मल्टी परपस डिप्लमाट तो अगर आज मैं आपको कहूंगा कि दुनिया के 10 स्ट्राटीजिक कांसेट जो आज की चर्चा में आज के डिस्कॉर्ज में दस बड़े स्ट्राटीजिक नसेट जो इंटरनाशनल रिलेशन मैं हर कौनसेप्ट का आपको एक महाभारत मेंrevेकविलनिंट कि अगर आप कहें अर्याज मल्टी पॉलार वेल्ट है उस समय भ यह साथ हैं एक-दो नॉन अलाइन निकले बीच पिछ जैसे बलराम थे या रुखमा थे या अब हम कहते हैं कि ग्लोबलाइज दुनिया है इंटर डिपेंडेंडेंस हैं सब पर यह बाधाये हैं कंस्टेंड अर्जून की दुइदा क्या थी कि वह इंतर डिपेंडेंडेंडेंट इन्टर डिपेंडेंडेंड स्टियमें के अपने रिष्टेदारों के खिलाफ मैं कैसे लड़ाई कर वह भी इच्डेल भी स्टक्राइट अ था पर emotional interdependence था या हम कभी-कभी हम कहते हैं अरे पाकिस्तान ने ये किया वो क्या चलो हम strategic patience दिखाते हैं strategic patience का सबसे अच्छा उधारन जो है वो कृष्ण भगवान जिस तरीके से उन्हों ने शिशुपाल को handle कि सौ बार उन्होंने शमा किया सौ बार उसके बाद आपको पता